So hello students, welcome back. मैं हूं ईशान और आज हम बात करने वाले हैं heating effect of electric current. इस वीडियो को देखने के बाद आप ये नहीं कहने वाले कि जी भाई हमें heating effect of electric current नहीं आने वाला है। सारी कन्फ्यूजन दूर करने वाला हूँ, एक बिल्कुल बेसिक से आपको बताने वाला हूँ कि heating effect of electric current क्या होने वाला है, इसलिए इस वीडियो का एंड तक जरूर देखिए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट, जैसे कि मैं नाम से ही पता चल रहा है कि heating effect of electric current मतलब इलेक्ट्रिक करंट की वजह से हीट का प्रोडक्शन होना या हीट का प्रोड्यूस होना। मैं आपको बताऊं कि, आ, जैसे एक सर्किट सिंपली ड्रॉ कर लेते हैं। एक, आ, इसमें मैंने बस बैटरी लगा रखी है, बाकी कोई रेजिस्टेंस वगैरह नहीं है। ये वी वोल्ट की बैटरी है, ठीक है। तो इसमें मैंने क्या करा यहाँ पर, तो यहाँ पर ये वी वोल्ट की बैटरी है। तो यहाँ से आपको पता है कि जैसे ही हम बैटरी लगाते हैं वैसे ही हमारा करंट चलना चालू हो जाता है, ठीक है ना। तो अब हम इसको रिप्लेस कर देते हैं एक दूसरे सर्किट से। जैसे मैंने यहाँ पर एक रेसिस्टेंस लगा दिया, ठीक है, आर रेसिस्टेंस लगा दिया और यहाँ पर मैंने वी वोल्ट की कोई बैटरी लगा दी है, ठीक है। अब जैसे ही मैं बैटरी लगाऊंगा, बैटरी लगाने का मतलब क्या है, यहाँ से करंट फ्लो होगा, ठीक है। ये यहाँ से क्या हुआ, ये करंट हमारा चलने लगा, I current हमारा पूरे में चलने लगा। ध्यान से समझना चीज़ों को। रेसिस्टेंस का मतलब क्या है, अगर आपको रेसिस्टेंस के बारे में नहीं पता क्या होता है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, वहां जाकर आप इस वीडियो को भी देख सकते हैं। ohms law वगैरह सब बता रखा है। तो रेसिस्टेंस क्या होता है, ये करंट को रोकता है, ये अपोज करता है और जो भी अपोजिशन करंट या जो भी करंट का जितना भी लॉस हुआ है, ये एक्चुअली करंट का लॉस करता है। जो भी करंट का लॉस हुआ है ये उस करंट को हीट फॉर्म में पहुंचा देता है सारी, उस करंट को ये हीट फॉर्म में सारी डिसिपेटेड कर देता है, मतलब करंट का ये ख़त्म कर देता है और उस करंट को हीट फॉर्म में निकाल देता है। इसको ही बोलते हैं heating effect of electric current. आपने एक चीज़ देखी, काफ़ी टाइम तक अगर, अगर बल्ब जला हो और आप उस बल्ब को छुएं तो वो गर्म लगता है। आ, आपके घर में प्रेस हो गया, आप प्रेस करते हो कपड़ों पर, कपड़ों पर जब आप प्रेस करते हो तो गर्म प्रेस हो जाती है, आप स्विच ऑन करते हो थोड़ी देर बाद प्रेस गर्म हो गई, ठीक है। ओवन हुआ है, जैसे टोस्टर हुआ, इलेक्ट्रिक टोस्टर हुआ, जितनी भी कि आपने स्विच लगाया और वो चीज़ गर्म हो गई, कोई भी मेटालिक चीज़ हो, कैसे भी चीज़ हो, वहाँ पर आपका heating effect of electric current use होता है, ठीक है। इस चीज़ को आपको बिल्कुल ध्यान से समझ के चलना है, राइट, ओके। अब हम बात करते हैं कुछ इसकी एप्लीकेशन के बारे में, कुछ इसके फॉर्मूलाज के बारे में। तो पहले हम इसके फॉर्मूला के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है, heating effect of electric current के फॉर्मूला के बारे में। तो I think सभी को समझ आ गया होगा। अब ये एक चीज़ देखो कि जैसे यहाँ पर सर्किट था, यहाँ पर मैंने वो लगाया था वी वोल्ट की, तो वोल्ट वी ले रहे हैं हम यहाँ पर। जितने भी हमने यहाँ पर करंट निकला है या जितना भी करंट इससे पास हुआ है वो सब हीट की फॉर्म में पास हो गया। भाई जितना भी करंट आया हीट फॉर्म में निकल गया। अब सपोज करो कि यहाँ पर आपका रेसिस्टेंस की जगह आपका जो है बल्ब लगा हुआ है या आपका जो है इलेक्ट्रिक आयरन लगी हुई है, तो जो भी करंट आ रहा है वो इसे हीट के फॉर्म में कन्वर्ट कर रहा है। मतलब सबसे मेन किसका काम है यहाँ पर, रेसिस्टेंस का। रेसिस्टेंस का क्या है, करंट आया हीट फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, करंट आया हीट के फॉर्म में कन्वर्ट, करंट आया हीट के फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया उसे, ठीक है। तो ये आपका heating effect of electric current. इसको एक अगर मैं सिंपली भाषा में कहूँ तो क्या होगा कि करंट का डिसिपेटेड होना in the form of in the form of heat, ठीक है। करंट का जो है डिसिपेटेड होना या करंट का जो है कन्वर्जन होना, इस तरीके से आप चीज़ों को लिख सकते हैं। जैसे इलेक्ट्रिक आयरन हो गया, इलेक्ट्रिक टोस्टर हो गया, ठीक है। आगे बात करते हैं, अब यहाँ पर कभी-कभी हमें पावर निकालनी पड़ता है, तो पावर क्या होता है, पावर का फॉर्मूला होता है हमारा वी आई, ठीक है। अब वी क्या होता है, आई, वी तो वी को वी लिख देंगे, आई को क्या लिख देंगे, क्यू बाई टी, ये हो जाएगा वी और वी क्यू बाई टी, ठीक है। इसके बहुत सारे फॉर्मूले हैं, या तो वी आई लिख लो या वी क्यू बाई टी लिख लो, ये डिपेंड होता है कि आपका फॉर्मूला किस के किस जगह आपको फॉर्मूले की ज़रूरत है। अगर हम हीट निकालें, यहाँ कितनी हीट निकली, वैल्यू ऑफ the heat, तो हीट होता है पावर इंटू टाइम, ठीक है ना। Work equal to power into time होता है, तो यहाँ वर्क को मैंने हीट ले लिया। पावर क्या है यहाँ पर, वी आई, तो वी आई टी, तो ये हीट का फॉर्मूला हो गया, हर जगह वैलिड है हीट का फॉर्मूला, ठीक है। ये heating effect of electric current मैं मुझसे जितना सिंपल हो सका मैंने उतना सिंपल करने की कोशिश करा। करंट आया, हीट फॉर्म में निकल गया, उसको बोलते हैं हीटिंग इफेक्ट ऑफ किसका, Electric Current का। Electric Current दिया, हीट में निकाल दिया, Electric Current आया, हीट में निकल गया, Electric Current आया, हीट में निकल गया, that is called heat effect of electric current. ये फॉर्मूला है हीट का, जो हीट निकली है यहाँ पर उसका फॉर्मूला होता है वी आई टी, मतलब पावर इंटू टाइम। पावर क्या है, वी आई, ठीक है, आप सभी को पता है पावर का फॉर्मूला। तो ये कंप्लीट वीडियो थी मेरी तरफ से, मैंने आपको बिल्कुल बेसिक से बताने की कोशिश करी है, और मेरी अगर थोड़ी सी मेहनत भी आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें एक बार, और अगर आपकी कोई और क्वेरी है तो कमेंट में जरूर बताएं। चलो मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.